Hi everyone, welcome back to my channel RAMA Tuber. कैसे हो आप सब? सो, आज की वीडियो है मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो। मेरे को बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे थे कि आप प्लीज़ अपने घर के इंग्रेडिएंट्स के साथ मेरे को बताओ कि जो हमारे स्किन हमारी स्किन में हमारे फेस पे ब्लेमिशेस हो जाती हैं और या फिर हाइपर पिगमेंटेशन होते हैं या जाते हैं वो कैसे हटें। तो ये वीडियो है उसके ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद ये आज की वीडियो बनाई है। मेरे को कब से मैसेजेस आ रहे थे कि प्लीज़ आप इसके बारे में बताओ, पर बिल्कुल घर के इंग्रीडियंट्स के साथ, हमें बाहर के इंग्रीडियंट्स के साथ इसको नहीं रिमूव करना है। सो, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। सो let's start. सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि ये होते क्यों हैं। हमारी बॉडी में एक मेलानोसाइट्स नाम के सेल्स होते हैं जो मेलानिन को प्रोड्यूस करते हैं। जब मेलानिन का अमाउंट हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाता है तो हमारी बॉडी ब्लैक होनी शुरू हो जाती है, कई कई जगह से होने लग जाती है। जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरिया होते हैं वो होते हैं हमारा फेस, फोरहेड, ये पूरा फेस हमारा, और नेक, ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड करता है इसको। और जब इसका अमाउंट कम होता है तो ये हमारी स्किन वाइट होनी शुरू हो जाती है। फुल वेरी वाली वाइट नहीं मैं आपको कह रही, मैं आपको दूसरी वाइट कह रही हूँ कि क्योंकि आपने कईयों को देखा होगा उनकी आईज, ये चीज़ें, पूरी बॉडी उनकी वाइट होती है, पर उनको फुल वेरी नहीं होती। हम कहते हैं इनको क्या है, क्या प्रॉब्लम है उनको। उनको ये प्रॉब्लम होती है जो मेलानिन हमारी बॉडी के अंदर होता है उसका अमाउंट उनकी बॉडी में कम हो जाता है, उसकी वजह से उनकी बॉडी वाइट हो जाती है। सो, सबसे पहले मैं आपको कहूँगी जो आपने इसके लिए प्रिकॉशंस लेने, आपने धूप में नहीं बैठना है, क्योंकि धूप में आप जब धूप के संपर्क में जब ज़्यादा आते हो तो आपको ये होता है क्योंकि हमारी स्किन के जो सेल्स होते हैं वो डेड हो जाते हैं धूप में ज़्यादा देर रहने से। तो आपने जो धूप में ज़्यादा देर रहना है उसकी वजह से होते हैं, ज़्यादा देर चलते हो धूप में घूमते हो उसकी वजह से हो जाते हैं। तो आपने जब भी धूप में जाना है तो आपने मेरी बात का, इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपने हमेशा सनस्क्रीन लगा के ही धूप में निकलना है। अगर आप चाहते हो कि आपकी स्किन में जो भी ब्लैक ब्लैमिशेज है, हाइपर पिगमेंटेशन है, वो आपके रिमूव हो जाए तो तो आपने हमेशा सनस्क्रीन लगा के ही निकलना। मैं आपको इंग्रेडिएंट्स भी बताऊंगी घर के कि किसके साथ आप रिमूव कर सकते हो। तो दूसरी बात, आपको हार्मोन हार्मोनल चेंजेस होते हैं हमारी बॉडी में, उसकी वजह से भी हो जाता है ये। और तीसरा जो क्या कहते हैं प्रेगनेंसी में कई लेडीज़ को हो जाता है, प्रेगनेंसी के टाइम हो जाता है और प्रेगनेंसी के बाद हो जाता है। इवन कि मेरे को भी होना शुरू हो, हो हो गया था, आप यकीन नहीं करोगे, मेरे को भी यहाँ पे यहाँ यहाँ पे ना ब्लैमिशेस के निशान हो गए थे। तो मैंने उस टाइम सोचा कि शायद मैंने अपना ट्वेंटी के जी कम किया उसकी वजह से हो गए हैं। मेरे को खुद फील नहीं होता था यहाँ यहाँ पे। मैं जब पार्लर में जाती थी अपने किसी के पार्लर में जाती तो वो मेरे को कहते थे कि आपको ना यहाँ यहाँ पे कुछ हुआ है। तो जैसे कि आपको पता है मेरी वीडियोस में आपने पहले भी देखा होगा कि मैं घर के इंग्रेडिएंट्स को ज़्यादा प्रायोरिटी देती हूँ बाहर के इंग्रेडिएंट्स से ज़्यादा। तो इसलिए मैं हमेशा ये घर के इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करती रहती हूँ अपने फेस पे, चाहे मैं हफ्ते में करूँ, चाहे मैं तीन दिन बाद करूँ, चाहे मैं टेन डेज़ बाद करूँ, पर मैं ज़रूर ये वाले इंग्रेडिएंट्स ज़रूर यूज़ करती हूँ। आपने मेरी पिछली वीडियोज़ में देखा होगा कि मैंने अपनी स्किन के लिए मैं क्या यूज़ करती हूँ। तो आज मैं जो आपको बता रही हूँ इंग्रेडिएंट्स वो आपको हाइपर पिगमेंटेशन ब्लेमिशेस के लिए हैं। सो let's start.
Video में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना अगर आप ये, आपको ये video helpful लगी हो तो, क्योंकि अगर उनको भी ये प्रॉब्लम है तो उनको भी इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाए।
तो सबसे पहले मैंने लिया आलू, आपको एक पूरा आलू लेना है और कद्दूकस पे उसको कद्दूकस कर लेना अच्छी तरह। जैसे मैं कर रही हूँ, मैं पिल्लर पे कर रही हूँ, मेरे को पिल्लर पे आसान लगता है। तो मैंने आलू को अच्छी तरह कद्दूकस कर लिया। अब मैं इसको छाननी में डालूँगी जो मैंने कद्दूकस किया आलू, और इसको, इसका जूस मैं कटोरी में निकाल लूँगी स्पून के साथ प्रेस कर कर के, आप देख सकते हो। अब इसका सारा जूस निकल गया कटोरी में, एक स्पून के अराउंड होगा। अब मैं एक ले रही हूँ हाफ़ लेमन। आपने हाफ़ लेमन लेना, पूरा लेमन नहीं लेना है। इन दोनों को मिक्स कर लिया मैंने अच्छी तरह। सो अब मैं ले रही हूँ बेसन और ले रही हूँ कर्ड। दो स्पून मैंने बेसन लिया और दो स्पून कर्ड लिया, मतलब कि दही लिया दो स्पून ही, छोटे दो स्पून। और मैं ले रही हूँ दो चुटकी हल्दी। तो आपने इन, इन तीनों को मिक्स कर लेना अच्छी तरह। आपने इस मिक्सचर को इतना ही थिक रखना है जितना मैंने रखा है।
तो सबसे पहले मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स बता दिए, मैंने मिक्स भी कर लिया और ये भी बता दिया आपने इंग्रेडिएंट्स कैसे कैसे लेने हैं और कैसे कैसे इसको मिक्स करना है। अब मैं बताऊंगी, लेमन में सिट्रिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के डेड स्किन सेल्स को निकालने में और हमारी स्किन को ब्लीच करने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। दूसरा, मैंने इसमें कर्ड यूज़ किया, कर्ड में लैक्टिक एसिड होता है बहुत ज़्यादा। तो तीसरा जो मैंने हल्दी यूज़ की है, हल्दी एंटीसेप्टिक होती है। आपको पता है कोई भी प्रॉब्लम हो हमारी स्किन में, अगर हम कोई भी इंग्रेडिएंट में हल्दी डाल के लगाएंगे तो हमारी स्किन में जो भी प्रॉब्लम होती है तो हल्दी उस, उसको Remove krne ke liye बहुत ज़्यादा मददगार होती है। पोटैटो जूस यूज़ किया, पोटैटो जूस में भी सिट्रिक एसिड होता है, वो भी आपको पता ही है, जैसे कि मैंने लेमन में बताया, लेमन हमारी स्किन को ब्लीच करता है और जो भी ब्लैक हो जाती है हमारी स्किन या ब्लैमिशेस होती है उसको Remove कर देता है। और जो बेसन, बेसन इस पैक में और इस इंग्रेडिएंट में और इस ब्लैमिशेस में और हाइपर पिगमेंटेशन में सबसे ज़्यादा हेल्प करेगा बेसन, क्योंकि जो भी डेड स्किन, डेड स्किन होगी आपकी फेस की वो उसको Remove करेगा जब आप उसको स्क्रब करोगे। मैंने आप जैसे अभी मैं आपको पैक बताऊंगी, ये आपकी स्किन में से जो भी डेड स्किन होगी उसको Remove कर देगा और न्यू स्किन सेल्स को लाने में मदद करेगा। सो, जो भी मैंने आज इंग्रेडिएंट यूज किए हैं ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं आपको आपकी स्किन में ये ब्लैमिशेस को Remove krne ke liye. सो, सबसे पहले जो मैंने पैक बनाया था आप देख सकते हो, इसको अपने फिंगर्स के साथ लगा लो इस पैक को। जैसे कि मैंने आपको बताया कर्ड, बेसन और हल्दी का ये पैक है और अमाउंट भी मैंने आपको दिखा दी है कितनी कितनी आपने लेनी है। सो, आपने सबसे पहले इस पैक को अच्छी तरह अपने फेस पे, अपने अफेक्टेड एरिया पे, अपने फेस पे और नेक पे लगा लेना है। उसके बाद आप टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आपने इस पैक को रखना है अपने फेस पे।
अगर जैसे मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप ऐसे करोगे तो आपकी ब्लैमिशेस, हाइपर पिगमेंट पिगमेंटेशन और भी आपको प्रॉब्लम है वो रिमूव हो जाएगी। और एक और बात, आप ये बाहर से भी आप इसको रिमूव कर सकते हो अपनी स्किन में से, पर इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं। जैसे कि आपको पता है वो आपको पील्स बताएंगे या कोई थेरेपीज बताएंगे या कुछ भी बताएंगे, उसके लिए बहुत पैसे लगेंगे, मतलब कि थाउजेंड्स। तो अगर आप इसको करोगे तो इससे आपकी स्किन घर पे बैठे बैठे बहुत ही कम पैसों के साथ ठीक हो जाएगी, मतलब कि घर के सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ ही ठीक हो जाएगी। मैंने आपको पोटैटो और लेमन का जूस बताया है, वो आपको रोज़ लगाना है अपने फेस पे। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स या वन हाफ एन आवर लगा के जब आपको लगे कि वो सूखने लग गया, उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लो। पर वो आपको रोज़ करना है, पोटैटो और लेमन का जूस। पोटैटो जूस हमारे फेस की ब्राउनिश को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आपको पता ही होगा क्योंकि आपने पहले भी सुना ही होगा और आपने देखी भी होंगी वीडियोस। सो पोटैटो जूस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और ये जो मैंने बेसन का पैक बनाया है, बेसन का पैक जो होता है ये आपकी स्किन में से जो डेड स्किन सेल्स होते हैं उसको बिल्कुल रिमूव कर देता है धीरे धीरे, और आपकी न्यू स्किन आती है जो आपकी ब्राउन या ब्लैक स्किन होगी उसको रिमूव कर देगा ये। सो, अब मेरा ये थोड़ा थोड़ा सूखना शुरू हो गया। आपको इसको अच्छी तरह स्क्रब करना है अपने हैंड्स के साथ, आप देख सकते हो बेसन हमें हमारी स्किन को स्क्रब करने में बहुत हेल्पफुल होता है।
और ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे दादी नानी के टाइम के बताए हुए हैं, जो कितने सालों से हम करते हुए आ रहे हैं।
सो, अभी मैं फेस वॉश करके आती हूँ। सो, मैंने अपने फेस को दे वॉश कर लिया, आप देख सकते हो। अब मैंने जो ये बनाया था जूस पोटैटो और लेमन का, आप देख सकते हो मैंने कॉटन बॉल ली है। कॉटन बॉल के साथ मैं इसको डिप करूंगी कटोरी में, आप देख सकते हो। डिप करके मैं अपने पूरे फेस पे लगा लूंगी कॉटन बॉल के साथ इसको ऐसे। यस यस, इसको आपको हर रोज लगाना है अपने फेस पे। पैक आप दो दिन बाद लगाओ और इसको आपने हर रोज अपने फेस पे लगाना है, पोटैटो और लेमन का जूस। ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपकी स्किन उसके इससे अफेक्टेड होगी, आपको प्रॉब्लम है इनकी ब्लैमिशेस की, डार्क स्पॉट्स की, हाइपर पिगमेंटेशन की, आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। आप विद इन वन वीक और टेन डेज़ के अंदर देखना, आपको खुद अपनी स्किन में फ़र्क दिखेगा। तो मैंने पैक लगा लिया, अब मैं इसको सूखने दूंगी। फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स बाद इसको मैं वॉश कर लूंगी। तो मेरा पैक सूख गया, अब मैं इसको वॉश करके आती हूँ। मैंने अपना फेस वॉश कर लिया, आप देख सकते हो। अगर आपको भी इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस पैक और जूस जो मैंने आपको पोटैटो और लेमन का जूस बताया, इसके थ्रू आप अपनी सारी प्रॉब्लम्स को बाय बाय बोल सकते हो और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना अगर आपको video helpful लगी हो तो। और दूसरी एक और बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको धूप में बिल्कुल भी बाहर ऐसे नहीं निकलना है, आपको सनस्क्रीन लगा के ही निकलना है हमेशा धूप में, क्योंकि सबसे ज़्यादा ये प्रॉब्लम धूप में रहने से होती है। जो ज़्यादातर धूप में घूमते हैं, धूप में बैठते हैं या धूप में रहते हैं, जिनका काम ज़्यादातर धूप में है, उनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। और लेडीज़ को ये प्रॉब्लम प्रेगनेंसी में हो जाती है और प्रेगनेंसी के बाद भी होती है प्रॉब्लम। तो जो भी जैसी भी प्रॉब्लम है आपको, आप इस इंग्रेडिएंट्स के साथ अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। और आज के लिए इतना ही। Please like, share and subscribe to my channel Ramatuber. Thank you for watching my video. Bye.